maa jwala devi ka mandir kahan hai? भारत में सैकड़ों चमत्कारिक और रहस्यमयी मंदिर हैं। उनमें से कुछ मंदिरों को हमने देखा है और कुछ के बारे में सिर्फ सुना है। तो maa jwala devi ka mandir कहाँ है? हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में स्थित ज्वाला देवी मंदिर के रहस्य जो आश्चर्यजनक हैं। maa jwala devi ka mandir सतयुग में बना था। इसके रहस्य जानकर आप चौंक जाएंगे। इक्यावन शक्तिपीठों में ज्वाला देवी मंदिर भारत के हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में जहां माता सती की जीभ गिरी थी उसे ज्वाली स्थान कहते हैं। यह माता सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। इसकी शक्ति में सिद्धिदा अंबिका और भैरव को उन्मत्त कहते हैं। ज्वाला रूप की पूजा इस मंदिर में माता के मूर्ति रूप में की नहीं बल्कि ज्वाला रूप की पूजा होती है, जो हजारों वर्षों से प्रज्वलित है। यहाँ प्रज्वलित ज्वाला चमत्कारिक मानी जाती है। इस स्थान से आदिकाल से ही पृथ्वी के भीतर से नौ अग्निशिखाएं निकल रही है। ये ज्वालाएं नौ देवियां महाकाली, महालक्ष्मी, सरस्वती, अन्नपूर्णा, चंडी, विंध्यवासिनी, हिंगलाज भवानी, अंबिका और अंजना देवी का ही स्वरूप है। अकबर ने काट दी थी ध्यानु के घोड़े की गर्दन। हजारों वर्षों से यहाँ स्थित देवी के मुख से नौ ज्वालाएं प्रज्वलित हो रही है। ऐसी जनश्रुति है कि माता का भक्त ध्यानु हर वर्ष जत्थे के साथ यहाँ की यात्रा करता था। एक बार अकबर ने उससे वहाँ जाने से रोक दिया और ध्यानु के घोड़े का सिर काटकर कहा कि यदि तुम्हारी माता सच्ची होगी तो इसका सिर जोड़ देगी। माता ने जिंदा कर दिया घोड़े को। ऐसे में ध्यानु ने अकबर से कहा, मैं आपसे एक माह तक घोड़े की गर्दन और धड़ को सुरक्षित रखने की प्रार्थना करता हूँ। अकबर ने ध्यानु की बात मान ली। बादशाह से अनुमति लेकर ध्यानु माँ के दरबार में जा बैठा। स्नान पूजन आदि करने के बाद रात भर जागरण किया। प्रातःकाल ध्यानु ने हाथ जोड़कर माता से प्रार्थना की कि हे माता, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि अब मेरी लाज आपके ही हाथों में है। कहते ही अपने भक्त की लाज रखते हुए माँ ने घोड़े को पुनः जिंदा कर दिया। ज्वाला को बुझाने का किया गया प्रयास। घोड़े को जिंदा देखकर अकबर हैरान रह गया। तब उसने अपनी सेना बुलाई और खुद मंदिर की ओर चल पड़ा। अकबर ने माता की परीक्षा लेने या अन्य किसी प्रकार की नीयत से उस स्थान को क्षति पहुंचाने का प्रयास किया। सबसे पहले उसने पूरे मंदिर पर अपनी सेना से पानी डलवाया, लेकिन माता की ज्वाला नहीं बुझी। कहते हैं कि तब उसने एक नहर खुदवाकर पानी की रुख ज्वाला की ओर कर दिया, लेकिन तब भी वह ज्वाला नहीं बुझी। सोने का छत्र नहीं किया माता ने स्वीकार। कई प्रयासों के बाद भी जब ज्वाला नहीं बुझी तो अकबर को यकीन हो गया कि यहाँ जरूर कोई न कोई शक्ति विराजमान है। तब उसने वहाँ सवा मन सोने का छत्र चढ़ाया, लेकिन माता ने इसे स्वीकार नहीं किया और वह भी अकबर का चढ़ाया हुआ वह छत्र ज्वाला मंदिर में देख सकते हैं। इंद्र की पत्नी शची ने की थी माता की तपस्या। स्कंद पुराण के अनुसार सतयुग में में दैत्यराज पुलोम की पुत्री शची ने देवराज इंद्र को पति रूप में प्राप्त करने के लिए ज्वालाधाम हिमालय की अधिष्ठात्री देवी पार्वती की तपस्या की थी। माँ पार्वती ने शची की तपस्या पर प्रसन्न होकर उसे दीप्त ज्वालेश्वरी के रूप में दर्शन दिए और शची की मनोकामना पूर्ण की। सतयुग में बना था यह मंदिर। कहते हैं कि सतयुग में महाकाली के परम भक्त राजा भूमिचंद्र ने स्वप्न से प्रेरित होकर यहाँ भव्य मंदिर बनवाया था। बाद में इस स्थान की खोज पांडवों ने की थी। इसके बाद यहाँ पर गुरु गोरखनाथ ने घोर तपस्या करके माता से वरदान और आशीर्वाद प्राप्त किया था। सन 1835 में इस मंदिर का पुनर्निर्माण राजा रणजीत सिंह और राजा राजा संसार चंद ने करवाया था। जो भी सच्चे मन से इस रहस्यमय मंदिर के दर्शन के लिए आया है उसकी सारी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। बोलो माता रानी की जय।